नमस्कार, स्वागत करते हैं एक और फ्रेश videos में। रफ्तार के आज के videos में हम बात करेंगे ola electric scooter की। अगर हम Problem की बात करें तो मैंने खुद बारह videos बनाया है, आप मेरे प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर सिर्फ Problem के साथ आज मैं सलूशन और मैं आपको बताऊंगा यार कैसे ola electric scooter अपने after sale service का ख्याल रख रही है। तो मैं बता दूं ये videos काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन होने वाली है। आप देख रहे हैं तिलक शाह सर की ये ola electric scooter है, यूपी सिक्सटी फाइव रजिस्ट्रेशन यानी बनारस का। मैं आपको बता दूं जब उत्तर प्रदेश जैसे शहर में ola electric scooter अपनी after sale service इतनी बेहतरीन रख सकते हैं तो क्यों ना बैंगलोर में। मैं आपको बता दूं अगर आप ये videos या मुझे आप शुरू से फॉलो करते होंगे तो आपको पता होगा मैं किस चीज़ के ऊपर बात कर रहा हूँ। एक बार ऐसी ola electric scooter में दिक्कत आ गई थी और बैंगलोर के सर्विस टीम ने लगभग पाँच दिन लगाए थे। और यहाँ पर आपको मैं बता दूँ जो तिलक सर अपनी स्कूटी में Problem फेस कर रहे थे वो था पैनल से आ रही थी इनकी नॉइज़ और इनका हैंडल भी लॉक नहीं हो रहा था। इन्होंने कंप्लेंट डाला, ola electric scooter की सर्विस टीम आई, इनके समस्या को जाना पहचाना और आप देख सकते हो इनकी स्कूटी पूरी तरह से खुल चुकी है। इनके जो पैनल में नॉइज़ आ रहा था वो भी इनकी समस्या थी, उसको भी सुलझाया। साथ में इनका हैंडल लॉक नहीं हो रहा था वो भी ठीक किया। आप यहाँ पर देख सकते हैं वो अब काफ़ी ज़्यादा खुश है। ये पोस्ट उन्होंने डाला था फेसबुक पर, वहाँ से मैं ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूँ। और मैं बता दूँ यार ola electric scooter अगर अपना वॉक इन सर्विस स्टेशन बना ले तो कहीं ना कहीं प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। फर्स्ट प्रोडक्ट है, कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत दिक्कतें होती हैं, इसको फीडबैक की तरह लेंगे ola electric scooter वाले तो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा आगे वो बढ़ते रहेंगे। बाकी आपको videos कैसी लगी कमेंट कर कर बता दीजिएगा। आप मेरा अगर प्लेलिस्ट चेक करना चाहते हो ola electric scooter problem, आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, मेरे आपको मिल जाएगा। और मैं आपको बता दूं उस प्लेलिस्ट में मैंने सिर्फ और सिर्फ Problem की बात की थी। कहीं ना कहीं अब ola electric scooter अपने after sale service पे भी ध्यान दे रहा हो, कहीं ना कहीं ये एक उदाहरण है, आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। बाकी videos अच्छी लगी videos को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साइनिंग ऑफ raftaar7811। Instagram पर फॉलो करने के लिए लिखिए R F T double A R सात आठ ग्यारह। आप मुझे डीएम कर सकते हैं एम से पी एम कभी भी। कार या बाइक के बारे में कोई भी प्रश्न आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, मैं आपके सवाल का जवाब जल्द से जल्द दूंगा।